असम के CM ने नसे में लगा यांग ड्रक्स को जला कर बोले जीरो टोलरेंस नीती अपनाएंगे असम में ड्रक्स के खिलाब दाबरतोड एक्शन जारी है सनी भर को मुख्य मंत्री हमंत विश्व सर्मा ने गोलाघाट और दीपू में सार्वधनिक रूप से खुद जब्त की गई ड्रक्स में आग लगा दी आप इन तस्बीरों को देख सकते हैं असम के मुख्य मंत्री हमंत विश्व सर्मा की उपस्तिती में सार्वधनिक चका चौंध में दो कुरू रूपे से अधी की दवाओ को जलाया गया है नसिली दवाओ से मुक्त असम को सुनिस्चित करने के लिए असम पूलिस द्वारा नसिली दवाओ की तसकरी पर बड़े पैमाने पर करिवाई की गई है धरसल दो दिन पहले ही असम के सीम हमंत विश्व सर्मा ने घोष्णा की थी कि जीरो टोलरेंस का संदेश देने के लिए 17 जुलाई और 18 जुलाई को गोलगाट डिपू, नौगा और होजाई में जब दवाओ को सार्वधनिक रूप से जलाया जाएगा असम के मुख्य मंत्री ने यह भी कहा था कि युवाओ द्वारा नसिली पदार्थो के सेवन और वेवार के कारण राज्य पंजाब चेसे बनने की ओर अग्रसर है जिसके बाद से आज गोलगाट डिपू में सार्वधनिक रूप से ड्रक्स को जलाया गया मुख्य मंत्री ने कहा कि पिछले दो महिनों में 27 किलोग्राम हेरोई जब की गई है जबकि 12830 किलोग्राम गांजा भी बरामत किया गया है पूलिस ने अब तक 42 किलो अफिम और 78,000 बोतल कॉफ सीरप जो ड्रक्स के रूप में इस्तिमाल होता है और 13.6 लाग टेबलेट बरामत किया गया है मई से अब तक दर्ज 111 मामलों में कुल 1897 लोगों को गिरफतार किया गया है हलाकि पूलिस पहले भी नसली पदार्थों के तसकरी के खिलाब करवाई करती रही है लेकिन इस सल मई में नई सरकार के सत्ता में आने के बाद या तेज गती में करवाई की गई है झाल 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 झाल